कैसे हैं आप सब उमीद कर दी हूं रोज की तरह आप सब अच्छे होंगे आज मैं फिर से लेकर आए हूं कुछ ऐसे टिप्स और ट्रेक्स जो आपको काफी यूसफुल होंगे साथ ही साथ आगे वीडियो में मैं बताऊंगी चावल लाने के बाद हमें उसे चेक क्यों करना चाहिए और कैसे करना चाहिए तो वीडियो को बिलकुल भी करिए गा पुरा देखे सब्सक्राइब करेब बीज है तो चैनल पर अपयाद आहीं आप देंगा हमें क्या हैस को लेना है उसका ट्रेंगल में कट कर देना है तो क्या होता है कि इस तरीके से हम एक बुक मआघर बना सकते हैं red जो भी व alaykaS पढ़ने होंगे बस वहां पर इस तरीके से आपको इसको लगा देना है तो है ना ये अच्छा तरीका एक इन कार्ट को यूज़ करने का अगर ये हैक पसंद आया है तो वीडियो को जरूर लाइक करिएगा चलिए देखते हैं अगला है कौन सा है हम सब इस तरीके से डेली चावल खाना पसंद करते हैं मार्केट से खरीटते हैं लेकिन बहुत बार ऐसा होता है कि उसमें कुछ न कुछ मिलावाट हो जाती है क्योंकि जब उसकी बिक्री जब ज्यादा होती है तो पादन जो होता है वो कम होता है तो उसके बाद क्या होने लगता है उसमें मिलावाट शुरू हो जाती है लेकिन इसको हमें घर पे लाने के पाद एक पाद ज तो जो भी उसमें tha मिलावट हो जो भी होगा तो आपको साफ साफ उसमें दिखाई देनी लगेगा, उपर सत्य पर आने लगेगा तो इस तरीके से हम उन चाबलों को चेक कर सकते हैं, कि वह अच्छी है कि नी अच्छी क्वालिटि कर झाली है कि और अरीजिनल के ने इसको चेकरने का एक तरीका और भी है इस तरीके से आप गैस बरणर पर आप उन चाबलों के दानों को रख दे को अ उसके बाद आप बेद्धा को ऑन कर दे उसके बाद देखेगा वह तुड़ा सा चावल भुनने टाइप का लगेगा अगर वह पिगल रहा है तो आप जो चावल है उसकी क्वालिटि अच्छी है तो हम अपने सेहत के साथ खिरवान नहीं कर सकते हैं तो इस तरीके से चावल जब भी आए तो आप इस तरीके से जरूर चेक करिएगा पानी में ढालकर और इस तरीके से चूले पर डालकर तो यह है कापको कैसा लगा है प्लीज ज लगाने वाला नहीं तो वहां पर हम क्या करेंगे तो वहां पर इस तरह केसे नील क्टर ड कित डॉले पर इसको भी हम अच्छा सा इक और बना सकते है इन मोबाइल के लिए आप देखने थो पार्ट अंदरment समय को विशसा हैं, खबहा है, पहले वीडियो पहले करें लाकर अगर भार। इसको पना मोबाल सकते हैं, आगर रहा है वीडियो ख़िए रहा है, और यह शोथ सब्सक्राइब करें, नहीं आप कुछे划 है तो चलिए देखते हैं आगे अगला है कौन सा है जैसे मैंने यहां पर लिया है यह साबरदाना का पैकेट आपका कोई भी पैकेट हो सकता है चाहे जीरा हो चाहे कुछ भी हो तो हम लोग क्या करते हैं इसमें से जितना हमें चाहिए होता हम कंटेनर में रखने के बाद उसको या तो rubber band से उसको wrap कर देते हैं या फिर क्लॉथ पिन लगा देते हैं इस तरीके से rubber band लगा दिया या फिर cloth पिन लगा दिया लेकिन इसका भी एक और तरीका है अच्छा से इसको रखने का आपको क्या करना क्या है एक लेनी है सबके घर में होती है cold ring वेगरा की bottle इस तरीके तरीके से इसको मन चाहिटे के ज़ना को आप अपको गरम करके भी कोट कर सकते हैं तरीके से देखें मैंने अंदर इसको लगा दिया है उसके बाद इसका जो साइड में थोड़ा बहुत भी गैप रहेगा उसको आप थोड़ा सा ऐसे टाइट करके उसको फिक्स कर दें और इस तरीका रबर्बर मेंट तो हम सब के पास होता ही है तो बस इस तरीके से उसको टा होता है उतना निकाल ले और उसके बाद फिर इसको ढ़कन लगा कर कैप लगा कर अराम से एक जगे पर रख सकते हैं तो यह है ना एक बहुत अच्छा कबार का जुगार टाइप है तो इस तरीके से आप उसको पुराने हमाई जो डब्बे होते उनको भी यूज कर सकते है और अच्छा कासा आपको एक अलग से कंटीनर खईने की विज़रत नहीं लगेगी तो देखते हैं अगला है कौन सा है इस तरीके से हम सबके पास चार्जर बगर होते हैं जो समय समय के साथ यूज करते करते हैं उस पी काफी जादा गंदगी बैट जाती है तो इसको भी हम समय पर साफ करते रहना चाहिए इसको हम पानी वेगर से तो साफ नहीं कर सकते हैं तो इसके लिए आपको यूज करना है कॉल गेट से इतना अच्छा आपका क्लीन हो जाएगा ना आपको लेना है उसके बाद एक टिशू पेपर टिशू पेपर पर इस तरीके से थोड़ा स टाइटली खीचना है तो आप खुद देख सकते हैं उसमें जितनी भी गंदगी है आप अराम से निकल रही है तो इस तरीके से पूरे तार पर हम अच्छे से इसको टाइटली थोड़ा सा खीच के इसको साफ करेंगे ना तो जितना भी हमाने यह इस तरीके जो चार्जर व तो देखिए हो गया है ना साफ क्लीन कितना अच्छा तो इसको भी जरूर ट्राय करिएगा आप देख सकते हैं पहले यह कितना गंदा था और इधर साइट में यह कितना जादा साफ हो गया है तो इस तरीके से हम कॉल गिट पेगरा को यूज में ले सकते हैं तो अगर जो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत थैंक यूज अगर देखने के लिए बहुत बहुत थैंक यूज